असलाम पर दोस्तों, आज इस वीडियो में इस टॉपिक अपर मैं आपसे बात करूँगा, उस टॉपिक का नाम है कि काले लिनिक्स और पैरेट अपरेटिक सिस्टम, यह दोनों हैकिंग के लिए क्यों यूज होते हैं, बाकी अपरेटिक सिस्टम क्यों नहीं हैं, इनी का स्क अभिए, हैक्वा युडिव चैनल, चलिए सीखो seu. इन दौन में फर्किना, बड़े ही असान है तो сब inté हैं कि हैकिंग के लिए, यह यह उप्रेटिक सिस्टम क्यों होते हैं, हमारे पात दूसरे वह क्यों होते हैं लेकिन्य mixer सबसी पहले हम बात देखेने हैं तक हर OPERATING SYSTEM को कोईनलनी मकसद होता है जिसके लिए वो बनाया होता है अगर हम Windows OSS की बात करें वे उन्हें एंड यूजर के लिए इस तरहां से बिनाी है कि वो अपने डेली टास्क बेसिक टास्क या फिर जो उनके जुरूरी काहँ में वो परफॉर्म कर सकें जैसे अगर मैं बात करता हूँ आप सिंपल ब्राजिंग आराम से कर सकते हैं आप सिंपल अपनी वीडियो अडेटिंग में वहाँ पर कर सकते हैं आप कोई भी ऑफिस का टास्क अपना परफॉर्म कर सकते हैं आप गेम्स वगरा खेल सकते हैं यह माइक्रोफ ने अपना इसलिए उपरेटिंग सिस्टम मुतारफ कर वाय था अपना इसलिए उपरेटिंग सिस्टम इन्हों निये इंटर्डूस कर वाय था जो लोग है वो बेसिक टास्क या फिर कोई भी एडवांस टास्क जो के डेली लाइव में वो करना चाहते हैं या फिर उनको जुरूद पढ़ते हैं वो उसको यूज करते विए अराम से परफॉर्म कर सकते हैं गर में वींडूर्च सिस्टम की बात करूं, जिसमें विंडूस 7, 10 1, 8.1, कोई भी विंडू यूदी फिर एक पहले होती है या निकि कोई भी वजन ओ विंडूस अगर में बात करें तो यह सारी एक अलग अपरेटिंक सिस्टम है और Linux की फिर हमारे पास अलग से हमारे पास operating system दाती है जिसमें Ubuntu भी आ जाती है, हमारे पास Kali Linux भी हमारे पास आ जाती है तो अब operating system, हर एक operating system क्यों पर आया जाता है तो कि आज हमने काली Linux और Parrot Operating System के बारे में बात करनी है तो अब हम देखते हैं के काली Linux और Parrot Operating System ये दुन हैकिंग के लिए ही क्यों यूज होती है ठीके न और इन दुन का आपस में फर्क होता है देखिए जो काली Linux है वो 2006 से चलता आ रहा है ये जो भी ब्लैक हैट हो ये फिर ये जो भी वाइट हैकर हो ये पर गिरे हैट हो जो हम अलग से दिखेंगे लिकिन कोई भी आकर हो वह जादा प्रफर अभी बी काली Linux को करते हैं क्योंकि उस पर जो टूल है वह ज्यादा पॉर फुल है as compared to parrot operating system अब parrot operating system भी 2013 में जो इंटिड्यूस करवाया है वो भी hacking के purpose ले ही use होता है अब इन दों में फर्क यह है काली Linux system के resources को बहुत जादा इस तरीके से use करता है जब कि parrot operating system थोड़े से lightly उसको use करता है यानि कि अगर आपके CPU की efficiency तरी नहीं है अब होता क्या है जो parrot operating system है इसमें बहुत सारे नए जो hacking tools होते है वो भी इसमें आ रहे होते हैं पहले से अब मैं एक basic बात बता दूँ कि जो काले लिल से है या फिर parrot operating system है इन दोनों में ही built-in hacking tools आ रहे होते हैं जैसे मैंने बात की ती पहले अब मैं Microsoft की बात करूँ जो इसकी Windows है हमारे पास उसमें कोई भी इस तरह का hacking tool पहले से Windows के साथ इंस्टॉल होके नहीं आता क्योंकि वो इसलिए बनी ही नहीं है जो चीज जिसलिए बनी होती है उसमें वैसी ही चीज पहले से जो की hacking की परपस के लिए परफॉर्म की जाता है अब पैरट जो अभी नया आया है तो इसमें क्या है काली लिनिक्स के मकाबले में थोड़ से ज्यादा एडवांस पहले से ही built-in software इसमें आ रहे हैं अगर मैं छोटी से एक आपको वाइफाइ फिशिंग की जो के काली लिनिक्स में भी मौझूद है लेकिन उसका अलग से पैकेज हमें डाउनलोड करके इंस्टॉल करना पड़ता है अपने या फिर लैप्टॉप के अंदर लेकिन अगर मैं पैरेट ऑपरेटिंग से बात कुरों तो उसमें ऐसे सॉट्वे जो के काली लिनिक्स में अलग से दुबारा इस्टॉल करने पड़ते हैं वह हमारे पास पैरेट वे पहले से मौझूद होते हैं उनको अलग से डाउनलोड को यूज कर सकते हैं लेकिन अगर आप काली लिनिक्स करने चाहते हैं तो थोड़ा से सिस्टेम आपको ज्यादा एफिशेंसी परफॉर्म करने पड़ेगी महाँ पर यानिकिस्टम थोड़ा सा आपके पास जदा अच्छा होना लाजमी हैं लेकिन दोनों ही अपनी जगा प हैं उரच को सरच भी कर लें तो अफिशल यहाँ पहर पर यहीं बताया था कि जो अभी पोड़ाफु है कर वितिकल को रहा जोते हैं औरवी 10 अपर तो इस वास दोनों होते हैं या किसलिए बना होता है और यह किस बना होतहि ईक्सांतों ह है उसमें क्यों built-in पहले से software किस तरह के आते हैं इसमें क्यों पहले से built-in software किस तरह के आते हैं जो किसी का प्रमक्सद होगा उसमें वैसे software हमारे पास install होके पहले से आते हैं अब जो Linux और Windows की बात है कि Linux क्या होता है और Windows क्या होती है इनको हम एक बात में अलग से वीडियो में देख लेंगे कि Linux Operating System क्या होते है हमारे पास और Windows Operating System हमारे पास क्या होते हैं यह दोनों इक अलग टरम्स हैं क्यों यह अलग हैं इनको हम किसी अलग वीडियो में देख लेंगे अगर आपको युडियो में इतना ही अगर आपको युडियो पसंद नहीं तो इस प्रिकर लाइक इड़े सब्सक्राइब कर नमद भूले करें चैनल को अगर आप चाहते हैं मैं और भी से रेडिट टॉपिक आपके सामने लेकर आता रहा हूँ और अगर आपको ज़्यादा चैनल के समझ भी आ रही है तो आपके अपने समझ के साथ साथ अब दोस्तों को भी ये वीडियो शेयर कर सकते हैं और सो होगा क्या उनका भी फाइदा होगा प्लस आपका भी फाइदा हो रहा है पहले से मैं मैं तो आपके ये वीडियो में तब तक के लिए अल्ला हाफिज गुडबाई